आज की इस वीडियो में MatricResult के फाइनल तिथि को जानेंगे कि मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट आपका कब आ रहा है, यहाँ पर फाइनल तिथि को जानेंगे। साथ ही आप यह भी जानेंगे कि मैट्रिक कॉपी जांच जो है शुरू हुई है या नहीं हुई है। पार्ट वन में एडमिशन से संबंधित न्यूज़ को जानेंगे, पीजी में एडमिशन से संबंधित न्यूज़ को जानेंगे, सीमांचल जोन पार्ट थर्ड का रिजल्ट कब आएगा इनसे भी संबंधित न्यूज़ को जानेंगे, scrutiny compartmental के लिए ऑनलाइन आवेदन कब से लिए जाएंगे इनसे भी संबंधित न्यूज़ को जानेंगे और साथ ही ऑनलाइन पढ़ाई से संबंधित जो न्यूज़ दिया गया है उनको भी आप जानेंगे। शिक्षा संबंधित सभी छोटी बड़ी खबरें को इस वीडियो में पाएंगे। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए ताकि पेपर का कटिंग वहां पर आपको मिलता रहे। तो चलिए एक एक करके सभी बड़ी खबर को जानते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छठी से आठवीं और ग्यारहवीं बारहवीं के विद्यार्थी चार मई से करेंगे क्लास। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि लॉकडाउन में जो है सभी स्कूल कॉलेज कोचिंग संस्थान बंद है, तो इसलिए जो है कि ऑनलाइन क्लास शुरू किया जाएगा और पचहत्तर लाख और बच्चों की दूरदर्शन से होगी पढ़ाई। अब टाइमिंग क्या है उनको हम बताते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि बीस अप्रैल से ही दूरदर्शन पर चल रही है कक्षाएं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि रिपीट टेलीकास्ट भी यानी रिपीट भी किया जाएगा ताकि विद्यार्थी एक बार में नहीं देख पाए तो दूसरे समय में भी देख सके। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि किरण कुमारी ने बताया कि बीईपी दूरदर्शन को प्रति घंटा बुकिंग के लिए एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये का भुगतान करेगा। हालांकि दूरदर्शन ने दो घंटे रिपीट टेलीकास्ट का समय मुफ्त दिया है और शाम तीन से पाँच बजे तक नौवीं से बारहवीं तक की पढ़ाई का रिपीट टेलीकास्ट भी होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सोमवार से रोजाना दूरदर्शन पर हमारी कक्षाएं आरंभ हो जाएगी। फिलहाल नौवीं तथा दसवीं बच्चों के लिए ग्यारह से बारह बजे एक घंटे की पढ़ाई हो रही है। चार मई से छठी से आठवीं के बच्चों के लिए सुबह नौ से दस बजे, जबकि कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं के लिए सुबह दस से ग्यारह बजे तक एक घंटे की कक्षा चलेगी। तो यहाँ पर आप टाइमिंग को देख चुके हैं, वीडियो को रोक करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और यहाँ पर भी इस न्यूज़ को पढ़ सकते हैं। चलिए दूसरी बड़ी खबर को जानते हैं। अब की बार स्नातक में जो नामांकन के लिए न्यू रूल लिया लागू किया गया, यहाँ पर देख सकते हैं कि वेबसाइट पर नामांकन का होगा लाइव प्रसारण, यानी वेबसाइट पर लाइव प्रसारण किया जाएगा कि कितना नामांकन हुआ है, नहीं हुआ है, सीट खाली बचा हुआ है, इनसे लेकर के यहाँ पर न्यूज है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दसवीं बारहवीं की मुख्य परीक्षाएं होगी सीबीएसई, यानी जैसा कि आप लोग जानते हैं कि न्यूज में दिया जा रहा था कि बिना परीक्षा दिए बच्चे को अगली कक्षा में प्रमोट कर दिए जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होगा। सीबीएसई की जो भी एग्ज़ाम बच गया है उनकी एग्ज़ाम आयोजित की जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं यही न्यूज़ है। और चलिए अब हम जानते हैं मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट कब आएगा।
उनसे पहले हम बात कर लेते हैं पार्ट वन में एडमिशन से संबंधित न्यूज़ को। तो जान लीजिए कि बी एन मंडल यूनिवर्सिटी के तहत जो भी स्टूडेंट आवेदन करना चाहेंगे वो चार मई से बीस मई तक आवेदन कर पाएंगे। वहीं पटना यूनिवर्सिटी में जो है कि ऑनलाइन आवेदन जो है शुरू हो गया है, तीस अप्रैल ही तिथि था। उसके बाद जो भी छात्र ग्रेजुएशन पार्ट वन में नामांकन कराना चाहते हैं वे ऑनलाइन पहले रजिस्ट्रेशन कराएंगे। अब देखिए पटना यूनिवर्सिटी में एंट्रेंस एग्जाम भी आयोजित होनी है और उसके बाद बी एन एम यू में वैसे मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा मार्क के आधार पर। उसके बाद जो भी छात्र scrutiny compartmental online से संबंधित न्यूज़ को जानना चाह रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं, इसके लिए आवेदन कब से लिए जाएंगे, तो देखिए लॉकडाउन जैसे ही ख़त्म होगा तीन मई को, तो चार मई को जो है कि scrutiny compartmental के लिए ऑनलाइन से संबंधित न्यूज़ आ सकता है या आवेदन लिए जा सकते हैं। और साथ ही पीजी में जो एडमिशन है वो आपको चार मई से होगा। उसके पश्चात सभी देखिए जितने भी एग्ज़ाम बचे हुए हैं और जो भी रिजल्ट बचा हुआ है सभी जो है कि लॉकडाउन के कारण ही रुका हुआ है। उसके बाद मैट्रिक कॉपी की जांच जो है अभी शुरू नहीं हुई है, तो जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा तो मैट्रिक कॉपी की जांच जो है शुरू हो सकेगी। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि Bihar board 12 मई को घोषित होगा मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट। मैट्रिक परीक्षा का जो रिजल्ट है वो 12 मई को घोषित होगा और मैट्रिक की जांच जो है कि अभी शुरू नहीं हुई है, तो इसलिए आप लोग यह नहीं सोचे कि पहले इससे पहले जो है कि रिजल्ट जारी होने वाला है। वैसे भी तीन मई से पहले जो है रिजल्ट जारी होगा ही नहीं, क्योंकि तीन मई के बाद ही मैट्रिक कॉपी जांच प्रारंभ की जाएगी। उसमें भी देखना है कि लॉकडाउन को आगे बढ़ाया जाता है तो हो सकता है कि कॉपी जांच बढ़ भी सकता है, लेकिन अभी जो है कि जो संभावना है वह चार मई से कॉपी जांच शुरू हो जाएगी।